नमस्कार, मैं अजय कुमार। एक बार सोच कर देखिए कि 21 साल की एक औरत है, अचानक दंगा होता है, परिवार के लोग अपनी जान बचाने के लिए भागते हैं, उन्हें रास्ते में रोक लिया जाता है, परिवार के मर्दों की हत्या कर दी जाती है, औरत की तीन साल की बेटी को रास्ते पर पटक पटक कर खत्म कर दिया जाता है। दंगाई परिवार की महिलाओं के सहित गर्भवती महिला के साथ बलात्कार करते हैं, फिर उसे मरा हुआ समझकर सड़क पर नंगा छोड़कर चले जाते हैं। इस तरह की घटना पर आपका मन मस्तिष्क कैसा बर्ताव करेगा, इसे आप ही तय कीजिए। मगर बिल्कुल ऐसी ही कहानी साल 2002 के गुजरात दंगों में जघन्य गैंगरेप का शिकार हुई बिलकिस बानो की है। 2002 में उनके साथ गैंगरेप हुआ। गैंगरेप की घटना गुजरात में घटी थी, मगर गुजरात में सबूत के साथ छेड़छाड़ करने की संभावना और न्याय के लिए उपयुक्त माहौल न होने की वजह से सुप्रीम कोर्ट ने इस मामले के मुकदमे को गुजरात से Maharashtra ट्रांसफर कर दिया था। कई साल की कानूनी लड़ाई के बाद साल 2008 में अपराधियों को उम्र कैद की सजा मिली, मगर 2022 में उन्हें गुजरात सरकार ने रिहा कर दिया। इसी पर सुप्रीम कोर्ट का फैसला आया है। सुप्रीम कोर्ट ने गुजरात सरकार के रिहाई के आदेश के रद्द करते हुए सभी 11 दोषियों को फिर से दो हफ्ते के भीतर जेल भेजने का आदेश सुनाया है। Justice बीवी नागरत्ना और Justice उज्जल भुइयां की खंडपीठ ने, यानी कि बेंच ने कहा कि गुजरात सरकार ने दोषियों के साथ मिली भगत से काम किया और कहा कि यह वही आशंका थी जिसके कारण इस अदालत को पहले मुकदमे को राज्य से बाहर Maharashtra ट्रांसफर करना पड़ा था। गुजरात सरकार ने रिहाई के अधिकार को हड़पा है। गुजरात सरकार के रिहाई के आदेश को रद्द किया जाता है। गुजरात दंगों में मार्च 2002 के दौरान गुजरात के दाहोद जिले के लिमखेड़ा तालुका के रंधिकापुर गांव में एक उग्र भीड़ बिलकिस बानो के घर घुस गई। दंगाइयों से बचने के लिए बिलकिस बानो अपने परिवार के साथ भागी, मगर बिल्किस के परिवार वालों को रास्ते में ही रोक लिया गया। बिल्किस की उम्र 21 साल थी और वह पांच महीने की गर्भवती औरत थी। इस हमले में दंगाइयों ने परिवार के 17 सदस्यों में से 14 लोगों की हत्या कर दी। दंगाइयों ने 5 साल की गर्भवती बिल्किस का गैंगरेप किया, बिल्किस की मां का गैंगरेप किया और साथ में तीन और महिलाओं का गैंगरेप किया। किसी तरह खुद को बचाते हुए बिलकिस बानो पुलिस थाने पहुंची। इतनी जघन्य घटना घटी थी, मगर पुलिस ने एफआईआर में बलात्कार का जिक्र नहीं किया। बिल्किस ने 12 लोगों की शिनाख्त की थी, इन 12 लोगों का एफआईआर में जिक्र नहीं किया।
बिल्किस को Godhra रिलीफ कैंप ले जाया गया। वह वहीं पर रह रही थी। वहीं पर एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट ने उनके स्टेटमेंट को रिकॉर्ड किया। इतनी जघन्य घटना घटी थी, मगर पुलिस ने ढंग से छानबीन नहीं की और कोर्ट में मामले को बंद करने का आवेदन किया। कोर्ट ने मामले को बंद भी कर दिया। इसके बाद बिल्किस कुछ महिला संगठन कार्यकर्ताओं की मदद से सुप्रीम कोर्ट पहुंची। सुप्रीम कोर्ट से आवेदन किया कि उनके मामले को फिर से खोला जाए। सुप्रीम कोर्ट ने इस पूरे मामले की छानबीन की जिम्मेदारी सीबीआई को सौंप दी। बिलकिस बानो को जान से मारने की धमकी मिलने लगी, सबूतों से छेड़छाड़ करने का संदेह पनपने लगा तो सुप्रीम कोर्ट ने इस पूरे मामले के मुकदमे को गुजरात से Maharashtra ट्रांसफर कर दिया। तब जाकर के साल 2008 में मुंबई में स्पेशल जज ने बिलकिस बानो गैंगरेप के 11 दोषियों को बलात्कार और हत्या के जुर्म में उम्र कैद की सजा सुनाई। इसके बाद में यह मामला यहीं पर खत्म नहीं होता है। अपराधी जेल तो जाते हैं, मगर बार बार पेरोल पर जेल से छूटकर बाहर चले आते हैं। भाजपा के चुनाव प्रचार में हिस्सा लेते हैं, बाहर निकलकर जश्न मनाते हैं, बिलकिस बानो के परिवार वालों को धमकाते हैं। शासन प्रशासन पूरी अश्लीलता के साथ यह सब देखता रहता है। फिर सजा पूरी होने से पहले ही गुजरात सरकार चार सदस्यों की एक कमेटी बनाती है और इन अपराधियों को मानवीयता और सद्व्यवहार के आधार पर 15 अगस्त 2022 को रिहा करने की घोषणा कर दी जाती है। मतलब जिस दिन देश आजादी का जश्न मना रहा था, ठीक उसी दिन बिलकिस बानो गैंगरेप के 11 हत्यारों और बलात्कारियों को आजाद कर दिया जाता है। जब यह 11 लोग जेल से बाहर आए तो माला पहनाकर, मिठाई खिलाकर इनका स्वागत किया गया। सोशल मीडिया पर इसका वीडियो मौजूद है। Godhra से भाजपा विधायक चंद्र सिंह राउल जी गुजरात सरकार की उस कमेटी के चार सदस्यों में से एक थे जिसने 11 दोषियों को रिहा करने का फैसला किया था। राहुल जी ने एक इंटरव्यू के दौरान कहा था कि साल 2002 के गुजरात दंगों को बिलकिस बानो गैंगरेप के मामले के दोषियों में शामिल कुछ लोग ब्राह्मण हैं, जिनके अच्छे संस्कार हैं और यह संभव है कि उन्हें फंसाया गया है। अब सोच ही सकते हैं कि कैसी मानसिकता है। गुजरात सरकार के रिहाई के इसी आदेश को पलटते हुए सुप्रीम कोर्ट की बेंच ने फैसला सुनाया है। सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि कोड ऑफ क्रिमिनल प्रोसीजर यानी कि सीआरपीसी 1973 की धारा 432 के मुताबिक उम्र कैद की सजा में छूट देने के लिए, रेमिशन देने के लिए आवेदन केवल उस राज्य सरकार से की जा सकती है जिस राज्य सरकार के क्षेत्राधिकार के भीतर मुकदमा लड़ा गया है और उन आरोपियों को दोषी करार दिया गया है। बिलकिस बानो गैंगरेप के मामले में Maharashtra राज्य से उम्र कैद कम करने का आवेदन करना चाहिए था और Maharashtra राज्य के पास यह अधिकार है कि वह उम्र कैद की सजा कम करे या नहीं। गुजरात सरकार ने उम्र कैद की सजा से छूट देकर Maharashtra राज्य सरकार के अधिकार को हड़पने का काम किया है, इसलिए 11 दोषियों के रिहाई के आदेश को रद्द किया जाता है। बिलकिस बानो को न्याय दिलाने वाली वकीलों के समूह में वकील इंदिरा जयसिंह भी शामिल थी।
इन्होंने इंडियन एक्सप्रेस में इस मामले पर लिखा है कि बिलकिस बानो के सभी दोषियों को उम्र कैद की सजा सुनाई गई थी, जिसका मतलब यह है कि उन्हें अपनी पूरी जिंदगी जेल के भीतर काटनी पड़ेगी। जिस राज्य सरकार के क्षेत्राधिकार के भीतर मुकदमा चला है, उसे अधिकार है कि अपराधियों के अच्छे आचरण या अन्य कारणों की वजह से 14 साल सजा काटने के बाद उम्र कैद से मुक्ति दे दे। बिलकिस बानो के मामले में मुकदमा Maharashtra राज्य में हुआ था, इसलिए अगर उम्र कैद से छूट ही देना था तो यह अधिकार केवल Maharashtra सरकार के पास था। गुजरात सरकार द्वारा अपराधियों को दी गई छूट के खिलाफ लगाई गई याचिका से जुड़े सुप्रीम कोर्ट के फैसले की राह में सुप्रीम कोर्ट के दो जजों का पिछला फैसला ही रोड़ा था, जिसमें यह कहा गया था कि अपराधियों की उम्र कैद की सजा को छूट पर विचार करने का उपयुक्त अधिकार गुजरात सरकार के पास है। सुप्रीम कोर्ट का यह फैसला साफ तौर पर अनुचित था, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट की एक बड़ी बेंच ने माना था कि उम्र कैद में छूट केवल उस राज्य द्वारा दी जा सकती है जिसमें मुकदमा हुआ था। अगर सुप्रीम कोर्ट अपने फैसले को नहीं बदलता तो अपराधियों की रिहाई रद्द नहीं होती। यहीं पर न्यायालय ने कहा कि उसके फैसले को रद्द किया जाना चाहिए, क्योंकि इसे याचिकाकर्ताओं की ओर से धोखाधड़ी से हासिल किया गया था। पिछली याचिका में बिलकिस बानो को पक्षकार नहीं बनाया गया था। याचिकाकर्ताओं ने न्यायालय से इस तथ्य को छुपाया कि अपने फैसले से पहले गुजरात उच्च न्यायालय की एक बेंच ने माना था कि उपयुक्त सरकार Maharashtra राज्य थी। उन्होंने इस तथ्य को भी छिपाया कि वे पहले ही Maharashtra राज्य से अपील कर चुके थे और ट्रायल कोर्ट ने छूट देने की मंजूरी को इस आधार पर खारिज करने की सिफारिश की थी कि जो कुछ हुआ था वह मानवता के खिलाफ अपराध था। बिलकिस बानो गैंगरेप मामले की छानबीन सीबीआई ने की थी, तो सीबीआई ने भी उम्र कैद पर छूट नहीं देने की सिफारिश की थी। वकील इंदिरा जयसिंह यह भी लिखती हैं कि जब कोर्ट में दलील खत्म होने की तरफ बढ़ रहा था तो कोर्ट ने दोषियों की इस याचिका पर भी विचार किया कि उन्हें वापस जेल नहीं भेजना चाहिए, क्योंकि आजादी बहुत कीमती होती है। सुप्रीम कोर्ट ने याचिका पर विचार करते हुए कहा कि आजादी बहुत कीमती होती है, बहुत बहुमूल्य होती है, जब वह कानून की उचित प्रक्रिया का पालन करते हुए हासिल की जाए। यहां कानून की उचित प्रक्रिया का पालन करते हुए आजादी हासिल नहीं की गई है। सुप्रीम कोर्ट का मानना है कि दोषियों को अब जेल से बाहर रहने की अनुमति देने का कोई सवाल ही नहीं है। अगर न्याय करना है तो यथास्थिति बहाल करनी होगी। गुजरात दंगों की कहानी 21 साल पुरानी है। साल 2002 में जब गुजरात दंगा हुआ था, तब से लेकर अब तक गुजरात दंगे को हिंसा के बदले प्रतिहिंसा की कार्रवाई कहकर जायज ठहराने की कोशिश की जाती है। कहा जाता है कि 2002 के दंगे Godhra की घटना से भड़के थे।
इस घटना में उन्हें मारा गया जो मंदिर बनाने के संकल्प से अयोध्या गए थे और अयोध्या से वापस लौट रहे थे। जब गाड़ी Godhra में रुकी तो गाड़ी में आग लगा दी गई, जिसके चलते जो गाड़ी के भीतर कार सेवक मौजूद थे वह जलकर मर गए। इसमें उनसठ लोगों की मौत हो गई। हिंदुत्ववादी संगठनों का दावा था कि कार सेवकों को मुसलमानों ने मारा और जो इस घटना को केवल हिंदू मुस्लिम खांचे से नहीं देख रहे थे, उनका तर्क था कि यह घटना एक तरह की साजिश थी ताकि मुसलमानों को निशाना बनाया जा सके। इस घटना के बाद यह हुआ कि गुजरात के कई मुस्लिम बहुल इलाके में दंगे हुए। इतिहासकारों के मुताबिक यह दंगे नहीं थे बल्कि मुस्लिमों के खिलाफ नरसंहार था। इतनी विभत्स घटनाएं घटी जिस पर मानवता हमेशा शर्मिंदा रहेगी। इसी में से एक घटना बिलकिस बानो के जघन्य गैंगरेप से जुड़ी हुई है, कौसर बानो के जघन्य गैंगरेप से जुड़ी हुई है, जिस पर मानवता हमेशा शर्मसार रहेगी। समाज और संस्कृति विश्लेषक चंदन श्रीवास्तव बताते हैं कि औरतों को समाज में एक प्रतीक के तौर पर देखा जाता है। औरत परिवार की होती है, जाति की होती है, मोहल्ले की होती है, गांव की होती है, समुदाय की होती है, समाज की होती है, लेकिन अपनी नहीं होती है। औरतों को समाज इसी प्रतीक में ढाल कर देखता है। तो सांप्रदायिक दंगे में जब भीड़ अपने जानवर मन में कैद होकर न्याय देने के लिए दौड़ती है तो औरतों के साथ इतनी क्रूर हिंसा करती है कि वह खुद को खुश कर पाए कि उसने पूरे समाज के साथ हिंसा की है। यह मर्दाना मन इसी जाहिलपन में क्रूरता के हद तक जाकर के औरतों के साथ गैंगरेप करता है। गुजरात दंगों में करीब 2000 लोगों को अपनी जान गंवानी पड़ी थी, जिसमें ज्यादातर मुस्लिम थे। गुजरात दंगों में हिंसा के बदले प्रतिहिंसा के तर्क पर प्रोफेसर हिलाल अहमद ने बड़ी बारीक ढंग से अपनी किताब अल्लाह नाम की सियासत में लिखा है कि साल 1990 में हिंदू और मुसलमानों की हर लड़ाई सभ्यताओं की लड़ाई में बदल दी गई थी, जिसका फैसला राम मंदिर और बाबरी मस्जिद के अस्तित्व पर टिक गया था। साल उन्नीस सौ तिरानवे के बाद के दंगे में अयोध्या विवाद एक संदर्भ बिंदु की तरह काम करने लगा था। Godhra के बाद कार सेवकों की जली हुई लाशों को एक प्रतीक के तौर पर पेश किया जाने लगा। उस समय गुजरात राज्य में Narendra Modi की सरकार थी। Narendra Modi की राज्य सरकार ने जहां तक संभव हुआ जले हुए अवशेषों को वहां तक प्रचारित प्रसारित किया और पुरजोर कोशिश की कि जहां तक मुमकिन हो सके जली हुई लाशों की छवियां प्रत्येक हिंदू तक पहुंच सके। यही कारण था कि जली हुई लाशों और रेल के डिब्बों के कई वीडियो और सीडी बनवाई गई। इन प्रचारित छवियों ने हिंदुत्व की राजनीति की तर्क संरचनाओं को नई मजबूती दी। कार सेवकों पर हुए जानलेवा हमले से इतिहास में हुए मुस्लिम दमन का एक नया स्पष्टीकरण पैदा हुआ। कार सेवकों का बलिदान हिंदुओं पर होने वाले अन्याय की एक नई मिसाल बना दी गई। यह स्पष्टीकरण बताता है कि कैसे हिंदुत्व के तर्कों को समय और काल की परिधियों से परे ले जाकर के सर्वकालीन बना दिया गया। मोदी के नेतृत्व में राज्य सरकार ने दंगे को तकरीबन एक तरफा कर दिया था। हिंसा के कारणों के निर्माण से लेकर के हिंसा अंजाम देने और फिर शिकार समुदाय को अन्य अप्रत्यक्ष तरीके से प्रताड़ित करने तक राज्य सरकार की भूमिका संदिग्ध बनी रही। ऐसे में गुजरात दंगे को हिंसा के बदले प्रतिहिंसा की कार्रवाई नहीं, बल्कि राज्य प्रायोजित हिंसा कहा जाना चाहिए। साल 2014 में Narendra Modi के सत्ता में आने के बाद गुजरात दंगों से जुड़े ज्यादातर आरोपियों को रिहा करने का सिलसिला शुरू हो गया। जो पहले दोषी थे उन्हें रिहा कर दिया गया। Narendra Modi पर लगे आरोपों पर पूरी तरह से क्लीन चिट दे दी गई। सुप्रीम कोर्ट ने गुजरात मामलों से जुड़े 9 में से 8 मामलों को बंद करने का फैसला दे दिया है। बिलकिस बानो ने अपने फैसले पर जो कहा है उसे भारत के किसी नागरिक से ज्यादा हर न्यायाधीश को पढ़ना चाहिए जो न्याय से भागने की व्याख्याएं करता है। बिलकिस बानो ने कहा कि मेरे सीने पर पहाड़ जितना बड़ा पत्थर रखा हुआ था और अब लग रहा है कि वह उतर गया है। अब मैं सांस ले पा रही हूं। न्याय पाने की यात्रा केवल मेरी अकेले की यात्रा नहीं है। मेरे साथ मेरे बच्चे खड़े रहे हैं, मेरे पति खड़े रहे हैं, मेरे दोस्त खड़े रहे हैं और सबसे जरूरी बात, पिछले 20 साल से मेरे साथ मेरी शानदार वकील शोभा गुप्ता खड़ी रही हैं। इन्होंने न्याय पाने की उम्मीद को कभी मरने नहीं दिया। मैं इनकी बहुत ज़्यादा शुक्रगुजार हूँ। डेढ़ साल पहले जब दोषियों की रिहाई हुई थी तो मैं बहुत ज़्यादा टूट गई थी। मुझे लगा कि साहस का मेरा भंडार खत्म हो गया है, मगर ऐसा तब तक ही लगा जब तक लाखों लोगों की एकजुटता की साहस मेरे पास नहीं पहुंची थी। हजारों की संख्या में भारत के आम नागरिक और महिलाएं सामने आए। हर जगह से 6000 लोगों ने, मुंबई से 8500 लोगों ने अपीलें लिखी, 10,000 लोगों ने खुला पत्र लिखा। मैं हर एक व्यक्ति से मिली ताकत के प्रति अपना आभार प्रकट करती हूं। आपने मुझे लड़ने की ताकत दी ताकि ना कि केवल मेरे मन में बल्कि भारत की हर महिला के मन में न्याय के लिए लड़ने का विचार बना रहे। शुक्रिया।
The Wire के और वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें। स्वतंत्र पत्रकारिता की आर्थिक मदद करने के लिए डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर जाएँ और अपनी राशि चुनें।